अभी कोरोना संक्रमन चारो और फैला हुआ है इसे समय में इम्मिनिटी बनाई रखने में प्रोटीन की अहमियत सबसे ज़ादा है पनीर आपकी तादकालिक आवशक्ता को पूरा करने में मदद करता है सेहत और स्वाद दोनों की हिसाब से ही पनीर खाने में एक बहतरिन कॉम्बिनेशन होता है मैं शोच से पता चला ही कि अब कोरोना संक्रमन हवा में भी फैल रहा है और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने के बावजुद भी लोग निरंतर इसकी गिरफ्ट में आ रहे है कोरोना रिकवरी के साथ पनीर आपको सेहत के भी अनमोल फायदे देता है अईए चानते हैं पहला पनीर का सेवन कब करें? दिन के समय आप पनीर का सेवन कभी भी कर सकते हैं लेकिन इसे सिमित मातरा में ही खाए अधिक मातरा में इसका सेवन आपको पाचन संबंदी समस्या या गेस पेदा कर सकता है रात को सोते वक्ते इसे न खाए बलकि सोने के एक से दो घंटे पुर्वा इसका सेवन किया जा सकता है दुसरा, मेटाबोलिजम पाचुन और पाचन तंत्रे के लिए मेटाबोलिजम का रोल बहुत महतवपूर है पनीर में अतिधीक मातर में डाइटरी फाइबर होते हैं जो बोजन के पाचन में बेहत मतदगार साबित होता है यह पाचन तंत्रे के सुचारो रूप से चलने के लिए बेहत फाइदे मन्धी और महतवपूर है तिसरा, कैंसर पानी का सबसे बड़ा लाब यही है, इसमें कोई शक नहीं हाल ही में हुए एक शोद में यह साबित हुआ कि पनीर में कैंसर जनीत, कार्णो और खत्रू को कम करने की शमता है पेट के कैंसर, कॉलन कैंसर और ब्रेस्ट कैंसर के इलाज में पनीर बेहत प्रभावी साबित हुआ है चोथा, डाइबिटीज ओमेगा तीन से भरपूर पनी डाइबिटीज से भी बेहत प्रभावी तरीके से लड़ता है विशी शग्य, डॉक्टरों का कहना ही कि वे भी अपने डाइबिटीज रोगियों को रोजाना पनीर को डाइट में शामिल करने की सलहा देते है सबसे महतुपूर्ण बात यहां ही कि पनीर दोनों टाइबिटीज के लिए प्रभावी साबित होता है दूद से बनने की कारण पनीर में भी दूद के गुलों का बंडार है जिनमें उर्जा का स्त्रोध भी शामिल है शुरीर में तूरंत उर्जा के लिए पनीर का सेवन फाइदे मन्द है बोडी ट्रेनिंग करने वालों के लिए यहां और भी फाइदे मन्द है छटा गर्भवती महिला गर्भवती महिलाओं को केल्शिम की ज़रुरत होती है जिसके लिए पनीर का सेवन करना फाइदे मन्द होता है पनीर केल्शिम का एक अच्छा इस्त्रोथ है साथवा पाचन के लिए पनीर पनीर के सेवन से पाचन शक्ती मजबूत रहती है साथी प्रतिरोधक शम्ता को बढ़ाने के लिए पनीर फाइदे मन्द है आठवा दात और हड्डिया पनीर का सबसे बहतरी नलाब है कि यहां आपकी हड्डियों और दातों को मजबूत बनाता है साथी केल्शिम और फासफोरोस का एक बड़िया इस्त्रोथ भी है रोजणा पनीर का सेवन हड्डि की समस्या जोड़ों में दर्द और दात के रोगों से बचाय रखने में बेहत मददकार है नवा एक्सरसाइज एक्सरसाइज करने के पहले आब बाद में इसका सेवन बिलकुल ना करें खासतोर से एक्सरसाइज के बाद इसका सेवन पाचन को प्रभावित करेगा दसवा शरीर को रखे फिट वजण को नियंतरीत और खुद को फिट रखने के लिए इसका संतुलित मातरा में सेवन काफी फाइदेमन साबित होगा शरीर को खाना डाइजिस्ट करने के लिए प्रोटीन के सबसे ज़्यादा जुरूरत होती है और पनीर में भरपूर प्रोटीन होता है अगर आप रोगों से संक्रमित हो जाते हैं तो आपकी इमिनिटी यह आपको बचा सकती है वैब दुनिया की सभी से अपील है कि भीड भार से बचे, मास्क पहने वह सैनेटाइजर का इस्तमाल करे साथ ही सोशल डिस्टनसिंग का पूरा पालन करे से अपकी से इस्तमाल कर्णाइजर का बचा रचे दूरा है